हेलो जी नमस्ते चतिकड़ उजगान उसमें आपका स्वागत है मैं हूँ बिजय चौहान और आपके लिए एक और सीधी भरती के नहीं सूचना लेकर के आगए है कार्याले कलेक्टर आदिवासी विकास अंभिकापूर जीला सर्गुजा चातिस गड़ के अंतरगत नहीं भरती के लिए नोटिफिकेशन का प्रकासन किया गया है सर्गुजा चिले के विशेज पिछड़ी जन जाती के अभिहारतियों की नियमित निउक्ती के लिए जो है यहाँ पर नोटिफिकेशन का प्रकासन किया गया है इस भरती में सीधी भरती यहाँ पर की जाएगे किसे तरह का कोई परिच्छा जो है नहीं लिया जाएगा अब इस भरती में सामिल हो सकते हैं बता दें इस भरती में केवल सरगुजा जिले के विसेश पिछड़ी जन जाती के महिला या फिर पूरुस अभिहारती ही जो है आविदन पस्तुत कर पाएंगे आविदन पस्तुत करने की जो अंतिम प्रस्तुत यहां पर बताई गई है 12 म 2023 तक की रखी गई है तो जो अभिहारती जिला सरगुजा के हैं जिनकी कौलिफीकेशन बारविय वक्षा पास की है चाहे वो महिला अभिहारती है या फिर पूरुसा अभिहारती है वे जो हैं इसके लिए आविदन प्रस्तोति यहां पर कर पाएंगे वहीं बात करें पदों क की 43 पदों पर भरती की जाएगो वहीं दूसरी T समवर्ग में अंतरग्ट टोटल 60 पदों पर सायक सिक्चक्षक की भरतिया की जाएगी दो अलग-अलग के अधार पर 103 पदों पर भरतियां की जाएगी इस 103 पदों की भरती के लिए बार्वीपास उमिद्वार आविदन प प्रस्तुत कर पाएंगे वहीं बात करें इनको मिलने वाले वेतन के बारे में तो जो अभियाति साहाक सिक्षक के पद के लिए आविदन प्रस्तुत करेंगे चाहे ई समवर्ग के लिए हो या फिर टी समवर्ग के लिए हो 25,300 रुपे से लेकर गे 85,500 रुपे तक की प्रतिमा आपको सारे देखने को मिलेगी लेवल 6 के अधार पर प्रतिमा आपको वेतन यहाँ पर दिया जाएगा वहीं बात करें आउसीमा और नहिंतम सेक्षटिक योगेता के बारे में तो जो अभियाति इसके लिए आज़न प्रस्तुत करना चाहते हैं एक जनवरी 2023 के इस्तिती में उनके जो उम्रसीमा है 21 वर्स लेकल के 40 वर्स के बीच में होनी चाहिए 77 उम्रसीमा में चैतिगर सासन द्वार आपको छूड़ देखने को भी मिलेगा बता दें इस भर्ती में केबल 12 कक्षा पास मांगा गया है 77 आपकी जो एजुकेशन है उसको अधिक्तम करने के लिए आपको यहाँ पर पांच वर्स का एश्ट्रा से आपको समय दिया जाएगा निंतम सेक्षनिक योगयता के संबन में यह कहा गया है कि अभ्यारतियों को उचादर मादमी कक्षा पास होना जरूरी है 77 जो अभ्यारति सहायक सिक्षक के पत के लिए आविदन प्रस्तूत करेंगे इन पांच वर्सों के भीतर में आप चाहे तो डीड या फिर बीड यासे कोर्स को कर सकते हैं और इसमें उत्तिर्ण हो गरगे अपनी एजुकेशन को जो यहाँ पर बढ़ा सकते हैं जो अभ्यारति जिनकी qualification अभी 12 अक्षक की है और वी सहायक सिक्षक के पत के लिए अधन पसुत करना चाहते हैं उनकी जो भर्ती है merit के अधार पर यहाँ पर की जाएगी जो भी अभ्यारति जिनका चैन सहायक सिक्षक के तोर पर हो जाता है उनको एश्ट्रा से चेहन हो जाने के बाद 5 वर्स का समय दिया जाएगा इन 5 वर्सों के भीतर में आपको D.A.D. या B.A.D. जैसे कोर्स को करना होगा और कोर्स कर रेने के बाद आप अपनी योग्यता को यहाँ पर बढ़ा सकते हैं बता दें इसमें जो भी भरती होगी आपकी सेक्षणी की योग्यता के अधार पर जो है मिरिट सुची बनाई जाएगी उसी के अधार पर जो है आपका चैन यहाँ पर किया जाएगा वहीं आवधन पस्तुत करने की जो अंतिमती थी है 12 माई 2023 तक की यहाँ पर रखी गई है इसके लिए आप कार्याले साहक आयूप्त कंपोजिट विल्डिंग अंबिकापूर के पते पर जो है आवधन पस्तुत कर पाएंगे द्वारा निकाले गई भर्ती प्रक्रिया के बारे में इस भर्ती में केवाद सर्गुजा जिले के बिसेस पिछली जनजाती की अभ्यार्थी जो है आवधन पस्तुत यहाँ पर कर पाएंगे टोटल एक सो तीन पदो पर जो है सिक्षाकों की भर्ती की जाएगी अगर आप भार्विक अच्छा पास हैं आप इसके लिए आवधन पस्तुत कर पाएंगे